जय महादेव मित्रों, आइए क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर बारह के प्रश्नावली ए का नवा सवाल है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन का, कि लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है। यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेमी और आधार की त्रिज्या 3.5 सेमी है तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मतलब एक बेलनाकार ठोस है, उसमें ऊपर और नीचे से दोनों सिरों से एक अर्धगोलाकार उसमें से काट के निकाल लिया गया है। उसके बाद पूछ रहा है उस ठोस पर कुल कितनी जगह है, मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, वो ज्ञात करके बताइए। ठीक है, तो पहले हम चित्र बना लेते हैं। <coughs> इधर देखिए, ये मान लेते हैं वो ठोस है लकड़ी का। अब कह रहा है इसके ऊपर और नीचे से दोनों तरफ से इसको काट कर निकाल लिया गया है वृत्ताकार अर्ध अर्ध गोलाकार भाग। यहाँ से देखिए, यही भाग यहाँ से काट कर निकाल लिया गया है ऊपर की तरफ, और और ऐसे ही नीचे से भी निकाल लिया गया है काट के। तो कह रहा है अब जो शेष भाग बचा है <coughs> उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, मतलब उस पर कितनी जगह है वो बताइए आप। ठीक है, तो <coughs> हम देखते हैं क्या <coughs> मान दिया है। कह रहा है बेलन की ऊंचाई दस सेमी है। बेलन की ऊंचाई कितनी है? दस सेंटीमीटर है। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि आधार की त्रिज्या कितनी है? तीन दशमलव पाँच सेमी है। यहाँ से देखिए एक केंद्र है, यहाँ से यहाँ तक का मान कितना है? तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ठीक, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए दिया है, क्या दिया है? एच बराबर दस सेमी सेंटीमीटर और आर बराबर कितना है? तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, या इसको हम लिख सकते हैं सात बटा दो, ठीक है, सेंटीमीटर। <coughs> उसके बाद हम क्या याद करेंगे? बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, पहले तो हम वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi R, two pi R H और प्लस दोनों सिरों का क्षेत्रफल, अगर आधार इसका वृत्तीय आधार है तो क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर और ऊपर वाले का भी पाई आर स्क्वायर, तो जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. यहाँ से कॉमन क्या करते हैं हम, two pi R, two pi R common हो गया तो क्या बचेगा, एच प्लस आर या आर प्लस एच, एक ही चीज़ है, ठीक है ना। अब मान रखेंगे इसमें दो गुणे पाई का मान बाईस बटा सात और गुणे आर का मान कितना, सात बटा दो, तो सात बटा दो रख देते हैं। और कोष्टक में एच का मान कितना है, दस है, तो दस रखिए प्लस आर का मान सात बटा दो, ठीक। <coughs> यहाँ देखिए सात से सात कट गया, दो से दो कट गया, क्या बचा बाईस। और कोष्टक में एलसीएम लेंगे तो दो दहा, दो दहा में बीस और बीस सात सत्ताईस बटे कितना दो, ये देखिए गुणे में है इसके, ठीक है ना। अब दो से काटेंगे, दो एक का दो, दो एक ग्यारह बाईस, ग्यारह सत्ते सतहत्तर के सात हासिल सात, ग्यारह दूना बाईस और सात उनतीस, ठीक है ना, उनतीस क्या सेमी स्क्वायर। तो बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या आ गया, दो सौ सत्तानवे सेमी स्क्वायर, ठीक है। अब हम निकालते हैं कि इस अर्ध गोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है। हम लिखेंगे, यहाँ से लिखते हैं, दोनों सिरों पर, पर स्थित अर्ध गोलाकार, अर्ध गोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, <coughs> एक यहाँ है और एक यहाँ दो है, तो अर्ध गोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो दो है तो दो गुणे एक का क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर. अर्ध गोलाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर स्क्वायर यही होता है, ठीक है। दो है तो इसलिए दो से गुणा किया गया है, दो गुणे दो और गुणे पाई का मान बाईस बटा सात और गुणे आर का मान अ, कितना है सात बटा दो, तो सात बटा दो गुणे सात बटा दो, दो बार है आर स्क्वायर इसलिए दो बार गुणा किया गया है। ये देखिए दो से ये दो, ये वाले दो से ये वाला दो, सात से सात कटा, <coughs> क्या बचा सात गुणे बाईस, बाईस गुणे सात, सात दूना चौदह के चार और सात दूना चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर, ठीक है ना। तो <coughs> दोनों सिरों पर जो अर्धगोलाकार भाग है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना निकल गया, एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर, ठीक। और उसके बाद और <coughs> और क्या निकालना है, अब देखिए इसका जो आधार है, आधार का क्षेत्रफल जो है ये काट के निकाल गया लिया गया है, तो आधार का क्षेत्रफल भी कट के हट गया है, तो इससे हमें क्या करना पड़ेगा, कुल में से घटाना पड़ेगा। तो हम दोनों यहाँ लिखेंगे, दोनों वृत्तीय आधारों का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर होता है वृत्त का क्षेत्रफल, और एक पाई आर स्क्वायर, तो एक यहाँ और एक यहाँ, तो कितना हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. तो <coughs> मान निकालेंगे कितना आएगा, देखिए यहाँ दो गुणे पाई का मान बाईस बटा सात और गुणे आर का मान सात बटा दो गुणे सात बटा दो, ये दो से ये दो कट गया, सात से सात कट गया, दो एक का दो, दो एक ग्राम बाईस, तो मिला जुला कितना ग्यारह गुणे सात बराबर सतहत्तर सेमी स्क्वायर, ठीक। तो दोनों वृत्तीय आधारों का क्षेत्रफल क्या हो गया, सतहत्तर सेमी स्क्वायर। अब हम क्या ज्ञात करेंगे, कुल, देखिए ज्ञात क्या करना था, इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे अतः ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर कितना हो जाएगा कि पहले तो हम बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल जोड़ेंगे, कितना निकला था बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दो सौ सत्तानवे प्लस गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल अर्धगोलों का कितना, देखिए दोनों सिरों पर स्थित अर्धगोलों का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना एक सौ चौवन, तो एक सौ चौवन, ठीक है। और घटाएंगे क्या, दोनों सिरों के आधार का वृत्त, जो दोनों सिरों पे जो वृत्तीय है आधार उसका, क्योंकि वो कट के निकल चुका है तो उसका क्षेत्रफल हम क्या करेंगे, घटा देंगे। इसमें से वो कितना निकला है, दोनों वृत्तीय आधारों का क्षेत्रफल कितना है सतहत्तर है, तो माइनस सतहत्तर, ठीक है ना। <coughs> अब देखिए सात, चार और सात जोड़ेंगे, सात चार ग्यारह, देखिए इधर इस तरफ लिखते हैं, सात चार ग्यारह के एक, अब पाँच नौ पाँच चौदह एक पंद्रह के पाँच और दो एक तीन, तीन एक चार, ठीक है ना, चार सौ इक्यावन। सात चार ग्यारह एक हासिल एक, पाँच चार पाँच, नौ पाँच चौदह, चौदह एक पंद्रह एक पाँच हासिल एक, एक और दो तीन, तीन एक चार हासिल, ठीक है। माइनस कितना, सतहत्तर, तो ग्यारह में से सात घटेगा कितना आएगा, चार, और यहाँ कितना हो गया, चार हो गया, तो एक हासिल लेंगे चौदह, चौदह में सात घटेगा सात, और यहाँ तीन बचा है तीन, इतना सेमी स्क्वायर, ठीक है। अतः ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना निकल गया, तीन सौ चौहत्तर सेमी स्क्वायर। आपको पूरी तरह से सवाल सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा, तो आगे ही आपको आगे और सवालों के एक एक वीडियो में एक एक सवाल हल करके मिलेंगे, ठीक है। धन्यवाद।